नागरिक्ता कानून, NRC और NPR को लेकर देश में फैले भ्रम को लगातार दूर करनी की कोशिश की जारी है तो वही कुछ नेता ऐसे हैं जो इस भ्रमजाल को बनाये रखना चाहते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि अगर ये भ्रमजाल तूट गया तो उनसे उनका वोट बैंक भी छिटक जाएगा तब ही तो ये नेता अक्सर अपनी पार्टी फोरम से ऐसे बयान देते रहते हैं जिससे इस देश के खास धर्म को मानने वाले लोगों में CAA को लेकर डर और भय का माहौल बना रहे हैं असदुद्दीन ओवैसी ने एक बार फिर से नागरिक्ता कानून NRC और NPR को लेकर सरकार पर निशाना साधार और अपने बयानों के जरी जहर उगलने का काम किया है ओवैसी ने कहा NRC और NPR टाड़ा कानून से भी जादा खतरनाथ हैं इसके रूल्स टाड़ा कानून से भी जादा सक्त और कठोर हैं भारतिय जनता पार्टी NRC और NPR को लेकर जूट बोल रहे हैं और देश की जनता की आँखों में धूल जोकने का काम कर रहे हैं असदुद्दीन ओवैसी यही नहीं रुके ओवैसी ने आगे कहा दिल्ली में हुए दंगों के लिए भारतिय जनता पार्टी जिम्मेदार हैं दिल्ली हिंसा एक लक्षित संगठित हिंसा है और पिये मोधी को प्रभावित इलाकों का दौरा करना चाहिए दरसल AIMIM के 62 स्थापना दिवस को हैदराबाद के सांसद ओवैसी संबोधित कर रहे हैं ओवैसी ने आगे कहा कि दिल्ली हिंसा बीजेपी नेताओं के भड़काओ भाशन की वजह से हुई नफरत का ये माहौल पैदा किया गया ये सांप्रदाइक हिंसा नहीं बलकी तबाही दो दिन तक दिल्ली जलती रही लेकिन पी-म एक शब्द नहीं बोले जब गुजरात जल रहा था तब भी मोधी कुछ नहीं बोले थे ऐसा नहीं है कि ओवैसी ही सिर्फ ऐसे बयान दे रहे हैं ओवैसी की पार्टी के विधायर मुफ्ती मुहमद इसमाईल तो ओवैसी से एक कदम आगे बढ़ गए माले गाओं में मुफ्ती मुहमद इसमाईल ने अपत्ती जिनक बयान देते हुए कहा कि लिए मेरा सवाई डिपार्टमेंट से है कि अगर शहर में गोली चलती है और किसी शक्स को गोली लगती है कोई केस क्यों दर्ज नहीं किया गया F.I.R. क्यों दर्ज नहीं की गई क्या आप समझते हैं कि शहर के लोग बेवकूफ हैं अगर बात हम पर आएगी तो डिपार्टमेंट इस बात को नोट कर ले कि अगर अमन बाकी रखना जानते हैं तो अमन कैसे जाएगा वो भी हमें पता है हमने कोई चूणिया नहीं पहनी है यह हमारी शराफत है कि हम आज तक खामोश हैं और शहर के अंदर इस तरह की गुंडागर्दी और दादागिरी चल रही है कुछ दिन पहले भी असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी के नेता वारस पठान ने भी भड़काओ बयान दिया था जिसके बाद उन्हें माफी मांगनी पड़ी दिल्ली की इंसा के बाद भी ये नेता भड़काओ बयानों से परहेज नहीं कर रहे है ऐसे में क्या ये मान लिया जाए कि सब कुछ ओवैसी के शेह पर ही हो रहा है NMF News की अपील है कि आप किसी नेता के बातों में ना आए और कोई भी कदम ना उठाए इनका क्या है इनकी दुकानदारी तो चली जाती है घर हमारा उजड़ जाता है CAA को लेकर पीए मुदी ने जो राजिस सभा में कहा था वो बयान सभी को सुनना चाहिए आदेने सभाबती जी सदन में CAA पर पर चर्चा हुई है यहां बार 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 बताने की कोशिक की गई है कि अनेक हिस्थों में प्रदर्शन के नाम पर अराज़कता फ्यलाई गई जो हिंसा हुई उसी को अंदोलत का अधिकार मान लिया गया बार बार सम्मिधान की दुहाई उसी के नाम पर अंदेमोक्रेटिक एक्टिवीटी को कवर करने का प्रयास हो रहा है मैं कॉंग्रेश की मजबूरी समझ आती है लेकिन केरल के लेप फ्रंट के हमारे जो मित्र है उनको ज़रा समझ रहा चोगी उनको पता होना चाहिए आने से पहले कि केरल के मुख्यमंत्री उन्होंने कहा है कि केरल में जो प्रदर्शन हो रहे हैं वो एक्स्टिमिस ग्रूपों का हाथ होने की बात उन्होंने विधान सभा में कही यहीं नहीं उन्होंने कडी कारवाही की चेतामनी भी दी है जीस अराजकता से आप केरल में परिशान है कि उसका समर्थन आप दिल्ली में या देश के अन्य हिस्सों में कैसे कर सकते हैं इस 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 सिटिजन्सिप एमेंडमेंट एक्ट को लेकर जो कुछ भी कहा जा रहा है जो प्रचारित किया जा रहा है उसको लेकर सभी साथियों को खुद से सवाल पूछना चाहिए क्या देश्क को मिसिनफॉर्म करना इस प्रवुत्य को हम शब ने रोकना चाहिए क्या यह हम सब का कर्तव है नहीं मैं किया हमें ऐसे केम्पेन का हिस्सा बन जाणा चाहिए और मान लीजें किसी का राजनितिक बना होने वाला नहीं है मान के चलिए और इसलिए ये रास्ता सही नहीं है मिल बैठ करके जड़ा सोचें कि हम सही रास्ता में जा रहे हैं क्या और ये कैसा दोहरा चरीत रहे है आप 24 गंटे अल्क पसंखेकों की दुहाई देते हैं बहुत शांदार शब्दों का उप्योग क सब्सक्राइब के कह रहा है आनिम जी को सुन रहा थे लेकिन अतीद की गल्तियों के कारण पडोस में अल्पसंख्यक सब्द आपको बहुत पसंद है ने इसलिए मैं कह रहा हूँ पडोस में अल्पसंख्यक जो बन गए उनके विरुद्ध जो चल रहा है उसकी पीड़ा आपको क्यों नहीं हो रही है देश की अपेक्षा है कि इस संवेदंसिल मुद्दे पर लोगों को ड़ाने के बजाएं सही जानकारी देजाएं यह हम सबका दाईत्वा है है रानी की बात यह है विपक्ष के अनेक साथ ही इन दुनों बहुत उत्साइट हो गए हैं जो कभी साइलेंट थे आज कल वाइलेंट हैं सभापति जी का असर है लेकिन मैं आज चाहता हूं कि इस सदन बड़े वरिष्ट लोगों का है तो कुछ महपूरुसों की बाते में आज जर आपको पढ़कर बचाना चाहता हूं पहला बयान है कि अधिता है लिए आखध देट आपधी केंदा आप धर इनके लिए। एंपरी और असमार अविटते हैं and general denial of all human rights up to them in that part of Pakistan the government of India so in addition to relaxing restrictions in migration of people belonging to the minority communities from East Pakistan to Indian Union also consider steps for enlisting the world opinion yeah yeah this is the only thing that we are and just like this is the only thing that सिंग वाला बोल सकता है लेकिन यह वक्तव्य किसी बीजेपिया जनसंग के नेता का नहीं है कि उसी महापुरुष का एक दूसरा वाक्य मैं बताना चाहता हूं उन्हों ने कहा है जहां तक इस पाकिस्तान का तालूग है उसका यह फैसला मालूम होता है कि वहाँ से नान-मुस्लिम जितने हैं सब निकाल दिये जाएं वह एक इस्लामिक स्टेट है एक इस्लामिक स्टेट के नाते वह यह सोता है कि अहां इस्लाम को मानने वाले ही रह सकते हैं और गैर इस्लामि लोग नहीं रह सकते हैं लिहाजा हिंदू निकाले जारहे हैं इसाई निकाले जा रहे हैं मैं समझता हूं कि करीब 37,000 से उपर क्रिश्चन्स आज वहां से हिंदुस्तान में आ गये हैं बुद्धिश भी वहां से निकाले जा रहे हैं यह भी किसी जनसंग का आप भाजय पाके नेता का व्याक्य नहीं है और सदन को मैं बताना चाहूंगा यह शब्द उस महापुरुष के हैं जो देश के प्रियव प्रधान मंत्रियों में से एक रहे हैं वो स्रद्धे लाल बादूर सास्त्री जी के भागत है अब आप उनको भी कॉमिनल कह देंगे आप उनको भी हिंदू मास हिंदू और मुस्लिम के डिवाइडर कह देंगे यह बयान यह बयान लाल बादूर सात्री जी ने सौसद में 13 अप्रिल 1964 को दिया था नहरू जी उस समय प्रधान मंत्री थे तब धार्मीक प्रतात्ना की वज़े से भारत आ रहे सरनार्थियों पर सौसद में चर्चा हो रही थी उसी दर्म्यान सास्त्री जी ने ये बात कही थी अधिने सभापती जी अब मैं अधिने सदन को एक और बयान के बारे में बताता हूं और ये खास करके मैं मेरे समाजवाजी मित्रों को विशेश रुप से समर्पित करता हूं क्योंकि शायद यही हैं जहां से प्रेणा मिल सकती है जर अधियान से सुनें हिंदुस्तान का मुसल्मान जीए और पाकिस्तान का हिंदु जीए मैं इस बात को बिलकुल ठुकराता हूं कि पाकिस्तान के हिंदु पाकिस्तान के नागरिक है इसलिए हमें उनकी परवा नहीं करनी है पाकिस्तान का हिंदु चाहे कहां का नागरिक हो लेकिन उसकी रक्षा करना हमारा उतना ही करतव है जितना हिंदुस्तान के हिंदु या मुसल्मान का यह किसने कहा था यह भी किसी जन संग भाजेपा वाले का नहीं है यह श्रीमान राम मनोहर लोहिया जी की बात है हमारे समाजवाजी साथी हमें माने या न माने लेकिन कम से कम लोहिया जी को हम नकारने का काम न करें यही मेरा उनसे आगर है झाल